नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। सोनिया गांधी, राहुल गांधी, प्रियंका वाड्रा या कांग्रेस का पूरा चोर गैंग केवल और केवल पैसे की चोरी नहीं करता है, ये देश के खजाने की ही चोरी नहीं करता है, बल्कि देश के डॉक्यूमेंट्स को भी चुराने वाले ये लोग हैं। और इसलिए 10 जनपद ऐसा एक अंधा कुआं बना हुआ है, इन लोगों ने ऐसा तहखाना बना रखा है 10 जनपद के अंदर, जिसके कारण ये 10 जनपद से बाहर नहीं आना चाहते हैं। कब्जा करके इसलिए बैठी हुई है सोनिया गांधी, राजनीति से संन्यास ले लेंगी, एक्टिव पॉलिटिक्स में नहीं रहेंगी, लेकिन फिर भी पार्लियामेंट्री पार्टी लीडर बनी रहेंगी, राज्यसभा से चुनकर जाएंगी। क्यों? क्योंकि 10 जनपद में ऐसे ऐसे राज छिपे हुए हैं जिसे वो एक्सपोज नहीं करना चाहती है। खाली होगा तो कुछ ऐसे दस्तावेज भी मिलेंगे जिसके बाद सोनिया गांधी नहीं बल्कि नेहरू गांधी परिवार एक्सपोज हो जाएगा। और इसलिए अब एक बड़ा सर्च वारंट जाने वाला है 10 जनपद के लिए। लीगल टीम से बातचीत हो रही है कि 10 जनपद में जो 51 बॉक्सेस में भरकर सोनिया गांधी ने दस्तावेज चुराए हैं, चुराकर ले गए हैं, और वो भी प्रधानमंत्री म्यूजियम एंड लाइब्रेरी से उसे वापस लाना है। लीगल टीम बैठी हुई है और एनुअल मीटिंग जो होती है, एजीएम की मीटिंग, एनुअल जनरल मीटिंग, उसके अध्यक्षता राजनाथ सिंह ने की और उसमें बातचीत हुई कि सोनिया गांधी जो यहां से 51 बॉक्सेस लेकर गई है जिसमें जवाहरलाल नेहरू के कुछ लेटर हैं, इसे ये लोग तो पर्सनल लेटर कहते हैं, लेकिन क्या प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू अगर किसी के साथ बातचीत कर रहे हैं, उनमें चिट्ठियां लिख रहे हैं, तो वो उनका व्यक्तिगत लेटर है? क्या वो अपने व्यक्तिगत संबंधों की बात उन लेटर्स में किए हैं या देश की बात किए हैं, राजनीति की बात किए हैं, सरकार के अधिकारों की बात किए हैं, सरकार के आगे के कामों के बारे में बताए हैं, या फिर सरकार जो निर्णय ले जा रही है और उसके समर्थन या विरोध में बात हुई है? क्योंकि जिन लोगों के साथ इनकी बातचीत के लेटर हैं वो सामान्य लोग नहीं हैं, ये इनके केवल परिवार के लोग नहीं हैं, बल्कि वैसे पॉलिटिकल पावरफुल लोग हैं जो देश की राजनीति को प्रभावित करते थे। वैसे लोग भी हैं जो हिंदुस्तान की राजनीति को प्रभावित करती थी, यानी कि एडविना माउंटबेटन की बात कर रहे हैं। इसलिए इन लोगों ने पहले तो इसे नेहरू म्यूजियम एंड लाइब्रेरी बनाया, नेहरू के नाम से था तो नेहरू गांधी परिवार इसका कस्टोडियन बन गया, इसके गार्जियन बन गए। इसमें से जो भी कुछ इधर उधर होगा, इसमें जो भी डोनेट किया जाएगा वो इनकी प्रॉपर्टी हो गई थी। और जब सरकार बदली तो फिर इन्हें तकलीफ होने लगी। हालांकि आभास इन लोगों को पहले हो गया था, इसलिए चोरी चकारी तो पहले से ही शुरू कर दी थी। इक्यावन बॉक्सेस हैं सोनिया गांधी के घर में छिपे हुए, जिसमें नेहरू के लेटर हैं। अब नेहरू के इन लेटर को ये पर्सनल कह रही हैं, लेकिन आप समझिए कि ये इतिहास में दर्ज होने वाले कुछ ऐसे सबूत हैं जिससे नेहरू गांधी परिवार एक्सपोज हो सकता है। तो फिर इस लेटर को पर्सनल कैसे कहा जा सकता है? ये लेटर जवाहरलाल नेहरू का जयप्रकाश नारायण से बातचीत का है। ये लेटर जवाहरलाल नेहरू का बाबू जगजीवन राम से बातचीत की है। ये लेटर वह है जिसमें अल्बर्ट आइंस्टाइन से बातचीत के कई सारे लेटर जवाहरलाल नेहरू के हैं। इस लेटर में विजया लक्ष्मी पंडित से भी बातचीत के कई दस्तावेज हैं। और सबसे बड़ी बात, इस लेटर में नेहरू और एडविना के कुछ ऐसे लेटर हैं जिसे अगर सामने लाया गया तो फिर नेहरू जो अभी तक छिप छिपा कर रहे हैं, जिनको इतिहास में ऐसे बताया गया कि ये देखिए मोतीलाल नेहरू के बेटे, जिनके पिताजी इतने बड़े वकील थे, करोड़ों की संपत्ति थी, और ये जवाहरलाल नेहरू कैसे अपनी करोड़ों की संपत्ति छोड़कर स्वतंत्रता संग्राम में शामिल हो गए, उनकी एक दूसरे पक्ष एडविना के साथ इनके संबंध ये भी उजागर हो जाएंगे। और एडविना के साथ संबंध के कारण हिंदुस्तान को क्या-क्या भुगतना पड़ा है। ये माउंटबेटन जिस चालाकी से भारत का विभाजन कर रहा था, हिंदुस्तान के टुकड़े कर रहा था, हिंदुस्तान को दबा रहा था, पाकिस्तान को उभार रहा था, उस समय के नेताओं की क्या भूमिका थी? क्यों एडविना और नेहरू के बीच के इस प्रेम प्रसंग को पनपने दिया माउंटबेटन ने, और लॉर्ड माउंटबेटन की इसमें क्या भूमिका थी, इंटरेस्ट था? ये कई मामले हैं जो सामने आ जाएंगे अगर ये सारे के सारे लेटर, सारी चिट्ठियां एक्सपोज हो गई, ऑनलाइन डाल दिया गया, तो फिर कहीं भी मुंह दिखाने के लायक ये नेहरू गांधी परिवार के लोग नहीं रहेंगे। और इसलिए ये लीगल एडवाइस लिया जा रहा है। जहां तक इन लेटर के पर्सनल होने की बात है, सोनिया गांधी, राहुल गांधी, प्रियंका वाड्रा क्या जवाब दे पाएगी कि क्या जयप्रकाश नारायण जवाहरलाल नेहरू को जो लेटर लिख रहे थे उसमें वो अपने पत्नी की कहानी बताते थे, अपने घर के खाने पीने की बात कर रहे थे, या फिर उनसे उन मुद्दों पर सवाल पूछ रहे थे जो उस समय नेशनल इंटरेस्ट के लिए बन रहा था। जवाहरलाल नेहरू के उन पत्रों में इस बात का जिक्र होगा कि जयप्रकाश नारायण उस समय कश्मीर पॉलिसी को लेकर क्या कह रहे थे, शेख अब्दुल्ला और नेहरू के रिश्तों को लेकर क्या सवाल उठा रहे थे कि क्या शेख अब्दुल्ला के साथ रिश्ते ने नेहरू इतने पागल हो गए थे कि कश्मीर पर उसका ध्यान ही नहीं जा रहा था कि कैसे पूरे के पूरे कश्मीर को हम अपने साथ लाएं। क्या इन लेटर्स में इस बात का जिक्र नहीं होगा? क्योंकि ये तो कुछ तथ्य बाहर निकले हैं जिसमें जवाहरलाल नेहरू खुद इस बात का एक्सेप्ट किए हैं कि विजय लक्ष्मी पंडित को जो उन्होंने लेटर लिखा था अपनी बहन को, और उसमें उन्होंने कहा था कि जो हम लोगों ने यूएन के साथ अप्रोच किया, जो युद्ध विराम हुआ कश्मीर में, पाकिस्तान जैसे टुच्चे देश के खिलाफ हम लड़ नहीं पाए और हम यूएन में चले गए, ये इसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है कि आज पीओके बना हुआ है और फिर हमें उसे वापस लेने के लिए इतनी मेहनत करनी पड़ रही है। वही विजय लक्ष्मी पंडित को लेटर में जवाहरलाल नेहरू ने कहा था हमसे भूल हो गई, हमें नहीं जाना चाहिए था, हमने अमेरिका और ब्रिटेन के ऊपर भरोसा किया। क्यों किया? क्यों ब्रिटेन के ऊपर भरोसा किया? क्या ब्रिटेन के ऊपर भरोसा दिलवाने में यही एडविना माउंटबेटन की भूमिका थी? क्या एडविना के लेटरबाजी से आप आश्वस्त हो गए कि नहीं यूएन में ब्रिटेन आपके साथ खड़ा होगा? वो ब्रिटेन जो भारत के लिए उस समय जहर उगलता था, जिसके थिंकर सारे बोलते थे भारत तो एक देश है ही नहीं, यहां तमिल हो सकते हैं, तेलुगु हो सकते हैं, बिहारी हो सकते हैं, बंगाली हो सकते हैं, ये देश नहीं हो सकता, ये टुकड़ों में बंटकर रह जाएगा। इसमें राष्ट्रीयता की भावना नहीं है, इसमें क्षेत्रीयता की भावना है। और वही एडविना के उस लेटर से एक्सपोज होगा। इतिहास को सही तरीके से व्याख्या के लिए एक तर्क मिलेंगे, आधार मिलेंगे, तथ्य मिलेंगे। और जो अरुणा आसफ अली के साथ जो लेटर लिखे गए हैं, अरुणा आसफ अली क्रांतिकारी महिला, और वो अगर जवाहरलाल नेहरू को लेटर लिख रही हैं तो वो प्रेम संबंध की बात नहीं करेगी, वो नेशनल पॉलिसी की बात करेगी, नेशनल पॉलिटिक्स की बात करेगी, नेहरू के उन विचारों की बात करेगी जिसका खामियाजा आज भी हिंदुस्तान भुगत रहा है। चाहे तिब्बत को लेकर नेहरू का स्टैंड हो, चीन को लेकर स्टैंड हो, या फिर अमेरिका और यूरोप के देशों से अगाध प्रेम हो, अपने पड़ोसी देशों से संबंध खराब हो जाए लेकिन अमेरिका और ब्रिटेन से संबंध अच्छा करने के नाम पर त्याग करते रहेंगे। म्यांमार से संबंध खराब हो तो हो, लेकिन चीन को भी अपने गोद में लेकर बैठे रहेंगे, भले ही वो हमला ही क्यों ना कर दे, हमले की प्लानिंग ही क्यों ना बनाता रहा हो। ये जवाहरलाल नेहरू के उन लेटर में है जिसे 1971 में Indira Gandhi ने सारे letters, personal documents Nehru museum and library में रखवा दिया था। ये तो मानते थे कि इसका नाम ही नेहरू म्यूजियम एंड लाइब्रेरी है, तीन मूर्ति वहां पर, ये तो किसी और के अधिकार क्षेत्र में आएगा नहीं, ये तो हमारे पिताजी का है और पिताजी का अधिकार इसके ऊपर होगा, तो इसलिए हमारे खानदानी प्रॉपर्टी हो जाएगी। जैसे इन लोगों ने नेशनल हेराल्ड का 5000 करोड़ गड़प लिया और अभी तक केस चल रहा है उसके ऊपर कि कैसे इन लोगों ने यंग इंडियन प्राइवेट लिमिटेड नाम के कंपनी बनाकर 5000 करोड़ की प्रॉपर्टी नेशनल हेराल्ड के अपने नाम कर ली। छिहत्तर परसेंट अगर शेयर होल्डर सोनिया गांधी, राहुल गांधी है तो इन्हीं दोनों का छिहत्तर परसेंट पांच हजार करोड़ में से होगा। और उसी तरीके से नेहरू म्यूजियम एंड लाइब्रेरी सहित कई ऐसे लुटियंस दिल्ली में बंगले हैं जिस पर इन लोगों ने कब्जा किया। अब उसके ऊपर कार्रवाई होनी है। नेशनल लाइब्रेरी, ये जो Nehru memorial museum and library था, अब प्रधानमंत्री मेमोरियल एंड लाइब्रेरी हो गया है। तो प्रधानमंत्री म्यूजियम एंड लाइब्रेरी में अब तो सोनिया गांधी के परिवार की कोई भूमिका नहीं है। वहां पर जनरल मीटिंग जो होती है, एनुअल जनरल मीटिंग, उसके अध्यक्षता इस बार राजनाथ सिंह ने की। और जो बात चली उसमें कहा गया कि पहले लीगल एडवाइस लो। अब यह देखा जाना चाहिए कि सोनिया गांधी ने 2008 में ये जो इक्यावन बॉक्सेस यहां से उठाकर ले गई है, उसमें नेहरू के पत्र तो हैं ही, लेकिन उसके बाद और क्या-क्या दस्तावेज हैं? क्या मावलंकर के लेटर नहीं है उसमें, जो उस समय सबसे पहले स्पीकर थे, और उसमें कई ऐसे बातें हैं जिसे लोगों को जानना चाहिए। क्या और लोगों के बातें नहीं है, कुछ और दस्तावेज नहीं है, क्या कुछ और गुप्त दस्तावेज भी हैं? कश्मीर को लेकर भी कुछ दस्तावेज जो है वो छिपा कर ले गई है, या कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं, इसका जांच की जानी चाहिए। और इसके लिए लीगल टीम तैयार करो कि जो वो ले गई है उसे वापस कैसे लाया जा सकता है। और आगे के लिए नियम बदलो कि अगर प्रधानमंत्री म्यूजियम एंड लाइब्रेरी में कोई भी डोनेट करना चाहता है, कोई पर्सनल चीजें डोनेट करना चाहता है, तो उसके बाद उसे पांच से दस साल तक वापस लेने का अधिकार नहीं होगा। और जो बचे हुए कुछ और लेटर हैं जिसके लिए क्लेम कर रही है सोनिया गांधी, उसे तो सीधे तौर पर रिजेक्ट कर दिया गया। 2008 में ये इक्यावन बॉक्सेस ले गई थी, उसके बाद फिर से क्लेम कर रही है कि नहीं, जो बचे हुए और हैं दस्तावेज वो भी हमें वापस चाहिए। क्यों चाहिए? इसे नीलाम करोगी, करोड़ों अरबों रुपए की संपत्ति पहले डकार ली हो, अब इसे भी नीलाम करके पैसे कमाओगी। ये इन लोगों का चरित्र है। इसलिए इस मीटिंग में यह भी फैसला लिया गया कि आगे जो क्लेम किया जा रहा है उसे डिनाई करो। अब एक भी छोटा सा एक पेज का पेपर नहीं जाएगा, क्योंकि अभी जो बचे हुए हैं 2.8 लाख पेजेज हैं जिसका क्लेम कर रही है सोनिया गांधी। एक एक पेज यहां बहुत मूल्य है, बहुत कीमती है और उसको सोनिया गांधी अपने घर में छिपाने में लगी हुई है। हिंदुस्तान की सरकार आज पूरे दुनिया में जहां जहां, चाहे ब्रिटेन हो या अमेरिका के किसी जगह पर हमारे एंटिक पीस हो, अलग-अलग म्यूजियम में, लाइब्रेरी में, उन जगहों से वापस लेकर आ रही है और ये हमारे यहां का जो बहुमूल्य दस्तावेज है उसे अपने पास लेकर रख रही है कि कभी भी ये लोग इटली भाग जाए, यूरोप भाग जाए, मां बेटे, तो उस समय इसकी नीलामी करके अरबों रुपया कमाया जा सके। इसलिए इस बार ये सर्च वारंट जारी होने वाला है 10 जनपद के खिलाफ और उनके घर से वो बॉक्सेस लाया जाएगा जो सोनिया गांधी ने 10 जनपद के तहखाने में छिपा कर रखा है। अब इन लोगों की कोई भी पैतरे, कोई भी चालबाजी नहीं चलेगी। मोदी सरकार पूरी तरीके से एक्शन मोड में है कि जिस तरह देश को बदनाम करने की, यहां के लोकतंत्र के साथ खिलवाड़ करने की कोशिश की है, विदेशी एजेंट बना है राहुल गांधी, अब इसके पूरे खानदान के ऊपर एक्शन लिया जाएगा, एक एक केसेस निकाले जाएंगे और 10 जनपद का सर्च वारंट तो तैयार है। कभी भी जाएंगे वहां पर से 51 बॉक्सेस लेकर आया जाएगा जो दस्तावेजों का संग्रह है। इसलिए सोनिया गांधी भी वकीलों से मिल रही है, बातचीत कर रही है, इसके बदले क्या किया जा सकता है। ये बड़ी बात नहीं है कि ये इस दस्तावेज को, ये जो 51 बॉक्सेस हैं, इसको ले जाकर इटली में रख दे, ये बहुत बड़ी बात नहीं है। सतर्कता जरूरी है, क्योंकि जब राहुल गांधी ने अपना बंगला खाली किया था उस समय भी सैकड़ों बॉक्सेस दिखाई पड़े थे। इस राहुल गांधी के घर में ये किताब तो पढ़ता नहीं, ये पढ़ाई लिखाई में शौक है नहीं, तो ये बॉक्सेस में जो रखे हुए थे उस पर भी सवाल उठ रहे थे कि सोनिया गांधी कुछ बॉक्सेस राहुल गांधी के घर में छुपा के तो नहीं रखी है। इसलिए अब इन लोगों की खैर नहीं, जो कॉन्स्पिरेसी करनी थी कर ली, अब सरकार की भूमिका बड़ी है। अब मोदी पूरी तरीके से गुस्से में है कि इन लोगों को इसकी औकात दिखानी पड़ेगी। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लाते रहें। धन्यवाद।